Good morning friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज है तेरह सितंबर और तेरह सितंबर के सभी best top current affairs question के साथ पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन आज हम कंप्लीट करेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हों। आप हमें ट्विटर, फेसबुक, इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके इस लेक्चर इससे पहले के किसी भी लेक्चर्स की पीडीएफ फाइल प्राप्त कर सकते हैं। इंस्टा और फेसबुक की स्टोरी देखना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पर एमसीक्यूज के साथ ही करंट में कोई भी इम्पोर्टेंट डे है या कोई नई परियोजना है जो आपके लिए जानना ज़रूरी है तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ प्राप्त होती है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। हाल ही में मूडीज ने फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान व्यक्त किया है? तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? ये होगा eleven minus eleven point five percent, minus eleven point five percent. Moody's एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है जिसने यह अनुमान व्यक्त किया है। ओके, तो हमने कल भी देखा था पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन में अभी तक जितने भी भारत की जीडीपी को लेकर ग्रोथ रेट बताई गई है उन्हें एक बार आज हम फिर से देखेंगे। तो ये हो गया मूडीज का, और नाइन माइनस नाइन परसेंट ये किसने दिया था? तो ये दिया था क्रिसिल रेटिंग एजेंसी के द्वारा, और माइनस टेन पॉइंट फाइव परसेंट रहने का अनुमान ये दिया था फिच रेटिंग एजेंसी ने, माइनस इलेवन पॉइंट एट परसेंट ये दिया था इंडिया रेटिंग एजेंसी ने। और जो एसबीआई है, एसबीआई के अनुसार भारत के ग्रोथ रेट है जो वो रहेगी minus ten point nine percent. Goldman Sachs के अनुसार, सैक्स के अनुसार हमने पढ़ा था इसकी ने दी थी माइनस फोर्टीन पॉइंट एट परसेंट, और नेशनल स्टैटिस्टिक्स सर्वे ऑफिस के अनुसार इसने बताई थी माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन परसेंट। तो ये सारी जो दिया गया डाटा है अलग-अलग एजेंसीज के द्वारा, बैंक के द्वारा, आपको क्लियर कट याद करना है, आपसे किसी का भी पूछा जा सकता है। ओके, चलिए तो यहाँ से आप याद रखेंगे कि मूडीज ने कितनी दी है, तो ये दिए 11.5%। नेक्स्ट, एशिया के सबसे बड़े एरो शो एरो इंडिया 2021 की मेजबानी किस भारतीय शहर द्वारा की जाएगी? तो राइट आंसर है यहाँ पर आपका बेंगलुरु। ठीक है, 2019 में किसने की थी मेजबानी? तो 2019 में की थी लखनऊ ने। किसने की थी? लखनऊ ने। इसे एशिया का सबसे बड़ा एरो शो माना जाता है और इसका तेरहवां संस्करण, ठीक है, कब आयोजित होगा? 2021 में आयोजित किया जाएगा, जिसमें भारतीय वायुसेना के सभी महत्वपूर्ण जो हेलीकॉप्टर्स हैं, फाइटर प्लेन है, जेट प्लेन है, उनके द्वारा प्रदर्शन किया जाएगा। कब से कब तक? तो ये होगा 3 से 7 फरवरी 2021, 3 से 7 फरवरी 2021 बेंगलुरु का जो येलहंका वायुसेना स्टेशन है वहां पर, बेंगलुरु का येलहंका वायुसेना स्टेशन। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप यहाँ से याद रखेंगे। और एरो इंडिया शो की जो वेबसाइट है वो किसने किसने लॉन्च कर दी है? तो ये लॉन्च की गई है हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा। और इनका लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? तो इनका लोकसभा क्षेत्र है लखनऊ। क्या है? लखनऊ। तो याद रखिएगा सारे पॉइंट यहाँ से। निम्न में से किसे गुरु केलुचरण महापात्रा पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किए गए हैं राजगोपाल मिश्र। कौन सम्मानित किए गए? राजगोपाल मिश्र को सम्मानित किया गया है। तो ये पुरस्कार कौन सी सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है? इंपॉर्टेंट है, उड़ीसा सरकार केलुचरण महापात्रा सम्मान देती है। तो ये इस वर्ष सिनेमेटोग्राफर कौन है? राजू गोपाल मिश्रा को दिया गया है 2020 का यह सम्मान। तो आप ये याद रखेंगे। कल हमने क्या पढ़ा था? कालोजी नारायण सम्मान, ये किसे दिया था? ये मोहाली लिखा गया है, मोली है ये, है ना, मोली। मोली किसका होता है? चंद्रमा को बोला जाता है। रामचंद्र मोली, इन्हें दिया गया था कालोजी नारायण सम्मान। ठीक है, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। और इशिता शर्मा, इन्हें मध्य प्रदेश सरकार द्वारा एकलव्य पुरस्कार दिया गया था। डेविड एटनबर्ग, इन्हें 2019 का शांति निशस्त्रीकरण और विकास इंदिरा गांधी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वाईएसआर आसरा योजना प्रारंभ की है? तो इसका राइट आंसर होगा आंध्र प्रदेश सरकार ने आसरा योजना प्रारंभ की है। जो महिलाएं हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप वाली जो महिलाएं हैं, उन्हें सहायता प्रदान करने के लिए, महिलाओं की उन्नति को यथास्थिति बनाए रखने और उन्हें और ज़्यादा उन्नति प्रदान करने के लिए आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा क्या किया गया है? छः हजार तीन सौ पैंतालीस दशमलव सत्तासी करोड़ रुपए रिलीज किए गए हैं। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। किसने प्रारंभ की वाईएसआर आसरा योजना? आंध्र प्रदेश ने। देखिए वाईएसआर अगर नाम आता है तो आपको सीधा आंसर क्या लगाना है? आंध्र प्रदेश ही लगाना है, क्योंकि आंध्र प्रदेश की ज़्यादातर योजनाओं का नाम वाईएसआर से ही प्रारंभ होता है।
बात कर लेते हैं आंध्र प्रदेश की, तो ये रही लोकेशन आंध्र प्रदेश की। पड़ोसी राज्य है ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु। ओके, आंध्र प्रदेश की औद्योगिक नीति कब लाई गई है? औद्योगिक विकास नीति 2020 से 2023 के मध्य लाई गई है। राजधानी क्या है अभी? अभी है हैदराबाद। और राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी। गुफाएं कौन? बोरा की गुफाएं कहाँ हैं? आंध्र प्रदेश में है। लोकसभा 25, राज्यसभा 11 और विधानसभा 175 सीटें। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य 1956-53 में कौन बना? आंध्र प्रदेश। ओके, विजयवाड़ा कृष्णा नदी के किनारे, क्वेश्चन आ चुका है, याद रखिएगा, कृष्णा नदी के किनारे। इसकी तीन राजधानियों वाली परियोजनाओं को विश्वभूषण हरिचंदन जो यहाँ के राज्यपाल हैं उन्होंने मंजूरी दे दी है। तो विशाखापट्टनम क्या होगी? एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल। अमरावती क्या होगी? लेजिस्लेटिव कैपिटल। और कुरनूल क्या होगी? जुडिशियल कैपिटल। तो ये आप याद रखेंगे। मुस्कान प्रारंभ जो कार्यक्रम है, ऑपरेशन है, ये गुमशुदा बच्चों को ढूंढने के लिए प्रारंभ किया गया है। और ई रक्षाबंधन प्रोग्राम महिलाओं और बच्चों को साइबर अपराधों के प्रति जागरूक करने के लिए प्रारंभ किया गया था। तो ये सारे पॉइंट आप आंध्र प्रदेश से याद रखेंगे। साथ ही व्यापार सुधार कार्य योजना रैंकिंग में आंध्र प्रदेश शीर्ष स्थान पर रहा है 2020 में। वाईएसआर संपूर्ण पोषण योजना ये अभी सितंबर मंथ में पूरे देश में सितंबर माह को किस रूप में मनाया जा रहा है? पोषण माह के रूप में मनाया जा रहा है। तो वाईएसआर संपूर्ण पोषण योजना आंध्र प्रदेश में प्रारंभ की गई है। देश का पहला दिशा पुलिस स्टेशन ये भी बना है आपके आंध्र प्रदेश में। वर्ष 2019 के आंकड़ों के अनुसार फल उत्पादन में प्रथम राज्य कौन है? आंध्र प्रदेश। और सब्जी उत्पादन में पहला स्थान पर पश्चिम बंगाल है। ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म किसने लॉन्च किया? तो आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। आरोग्य मित्र, ये मैं आपको बार-बार बताती हूँ इसलिए कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। आरोग्य मित्र आंध्र प्रदेश, स्वास्थ्य मित्र राजस्थान, किसान मित्र हरियाणा। ओके, एक मित्र मित्र आता है तो कंफ्यूज हो सकते हैं। स्वास्थ्य की बात है तो राजस्थान में है, और आरोग्य की बात है तो आंध्र प्रदेश है, और किसान की बात है तो हरियाणा। ओके, तो याद रखेंगे आप। Atmanirbhar Bharat arise Atal new challenge कार्यक्रम निम्न में से किस मंत्रालय द्वारा संचालित किया जाएगा? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका उपरोक्त सभी। क्या होगा राइट आंसर? उपरोक्त सभी। रक्षा मंत्रालय, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, तीनों ही मंत्रालय के द्वारा इस कार्यक्रम को क्या किया जाएगा? लॉन्च मिलकर संचालित किया जाएगा। तो ये आप याद रखेंगे। ओके, तो ये प्रोग्राम जो है किसने चालू किया है? तो ये प्रोग्राम प्रारंभ किया गया है नीति आयोग के द्वारा। तो नीति आयोग की बात कर लेते हैं हम। स्थापना 1 जनवरी 2015 को, अध्यक्ष है प्रधानमंत्री मोदी, सीईओ हैं अमिताभ कांत, और हेडक्वार्टर आपको मिलेगा नई दिल्ली में। ओके, तो नीति की नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या है? National institute for transforming India. तो ये भी आप याद रखिएगा।
हाल ही में केंद्र सरकार ने बिहार में कितने करोड़ रुपए की लागत वाली मुंगेर भागलपुर राष्ट्रीय राजमार्ग सड़क के निर्माण को मंजूरी दे दी है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर 971 करोड़ रुपए की ये परियोजना प्रारंभ की जाएगी। कौन है हमारे सड़क परिवहन और सूक्ष्म तथा लघु उद्योग मंत्रालय के मंत्री? तो ये हैं नितिन गडकरी जी। कौन है? नितिन गडकरी जी। और इनका लोकसभा क्षेत्र क्या है? तो ये है नागपुर महाराष्ट्र। क्या है? नागपुर महाराष्ट्र। तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार की बात कर लेते हैं हम। तो ये रहा मैप में बिहार, यहाँ पर देखिए ये रही लोकेशन, कैपिटल क्या है? पटना है। और यहाँ के राज्यपाल हैं फागू सिंह चौहान, मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार। और पटना सुप्रीम कोर्ट के, सॉरी पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? तो ये है संजय करोल। कौन है? संजय करोल हैं। ठीक है, वाल्मीकि नेशनल पार्क आपको कहाँ मिलेगा? तो ये मिलेगा आपको बिहार में। और सियासत के सदस्य किसकी पुस्तक है? ये पुस्तक है बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार द्वारा लिखी गई है। ओके, और इसका विमोचन किया था नीतीश कुमार ने, तो ये भी आप याद रखेंगे। हाल ही में भारत ने किस देश के मध्य, भारत तथा किस देश के मध्य ए सी एस ए समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो ये समझौता हुआ है भारत और जापान के मध्य। ठीक है, किस किस के मध्य हुआ है? भारत और जापान के मध्य हुआ है। और उसका फुल फॉर्म क्या होता है? Acquisition and acquisition and cross servicing agreement. देखिए इसमें क्या होगा, जो भारत के, मैंने आप लोगों को कल भी बताया था इसे, जो भारत के एयरवेज होंगे, ठीक है, उनका उपयोग जापान कर सकेगा, जैसे अंडमान निकोबार, ओके, और जापान के जो एयरबेस होंगे उनका उपयोग भारत कर सकेगा। तो भारत जापान का ये कहाँ है? जैसे जिबूती में है, ठीक है, जिबूती देश है हॉर्न ऑफ अफ्रीका का, वहाँ जापान का एयरबेस है, तो उसका उपयोग क्या कर सकेगा? भारत कर सकेगा। और इस तरह के समझौते भारत ने ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, अमेरिका, इन देशों के साथ करके रखे हैं और इसमें सिंगापुर भी शामिल है। लेकिन सभी एग्रीमेंट में कुछ अलग अलग कंडीशनें होती हैं, तो ये आप याद रखेंगे जापान। अब हम बात कर लेते हैं जापान की। ये है हमारा प्यारा भारत और ये है लोकेशन किसकी? जापान की। ओके, तो जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो है, और टोक्यो में ही होंगे ओलंपिक गेम्स। ठीक है, कब? 2021 में। ठीक है, इनका आयोजन 2000 अभी 20 में होना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से ये टल गए थे। ठीक है, भारत की ओर से इसके गुडविल एम्बेसडर कौन है? सौरभ गांगुली है। ठीक है, इन्हें याद रखिएगा। और यहाँ के प्रधानमंत्री शिंजो आबे, ये अक्टूबर तक यहाँ के प्रधानमंत्री रहेंगे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है और अगले प्रधानमंत्री नियुक्त होने तक यही प्रधानमंत्री बने रहेंगे। मुद्रा क्या है? येन है। संसद का नाम क्या है? डाइट है। और सुपर कंप्यूटर 2020 में कहाँ का है? फुगाकू, ये जापान का ही सुपर कंप्यूटर है, तो इससे भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार ने खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र को बढ़ाने के लिए Lawrence Dale agro processing India L E F A के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये समझौता किया गया है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। किस क्षेत्र को बढ़ाने के लिए? खाद्य प्रसंस्करण मतलब फूड प्रोसेसिंग के लिए, ठीक है। याद रखिएगा आंध्र प्रदेश के बारे में हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया सरकार ने भारत में व्यापार में वृद्धि के लिए किसे व्यापार दूत ट्रेड इन्वॉय के रूप में नियुक्त किया है? तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको एक इमेज दिखाई, लेकिन दो लोगों को नियुक्त किया गया। ये मैथ्यू हेडन है, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं, और लीसा सिंह है। तो ये भारतीय मूल की ऑस्ट्रेलियाई पॉलिटिशियन है। इन दोनों को ही ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने भारत में क्या नियुक्त किया है? ट्रेड इन्वॉय नियुक्त किया है। अच्छे से याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। बात कर लेते हैं हम ऑस्ट्रेलिया की। ये है हमारा प्यारा भारत, और भारत से दक्षिण में स्थित है क्या? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा, याद रखिएगा। और प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन, करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। भारत और ऑस्ट्रेलिया, हाल ही में भारत और ऑस्ट्रेलिया को भारत क्या कर रहा है? मालाबार युद्ध अभ्यास में शामिल करने के प्रयास कर रहा है, ठीक है। अब देखना होगा जब इसका आयोजन होता है तो इसमें ऑस्ट्रेलिया आता है या नहीं। वैसे किस किस देश के मध्य होता है? इंडिया, जापान और यूएसए, ये तीनों देश मिलकर करते हैं। अब इसमें किसको पार्टिसिपेट कराएंगे? ऑस्ट्रेलिया को, ओके। और आप समझ सकते हैं किसको काउंटर करना है, चाइना को। ऑसिंडेक्स युद्ध अभ्यास भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य होता है। पिच ब्लैक जो युद्ध अभ्यास है ये भी किसके बीच में होता है? भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोनों ही अभ्यास एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो याद रखिएगा। पिच ब्लैक जो एक्सरसाइज है ये एग्जाम में पूछा जा चुका है कि किन देशों के मध्य होता है, ठीक है। मोस्टली स्टूडेंट उसे रूस लगा कर आए थे, तो ये बहुत बड़ी गलती थी, इसे ऑस्ट्रेलिया लगाना है आपको, क्लियर है। Mutual logistic support agreement Australia के साथ किया गया है। ये मैंने आपको बताया था। म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट मतलब जो ऑस्ट्रेलिया के एयरबेस हैं और जो भारत के एयरबेस हैं, तो यहाँ का यूज़ ऑस्ट्रेलिया कर सकता है। मतलब हमारे जो जहाज़ हैं उनको फ्यूल प्रदान करना या कोई और फैसिलिटीज़ देना, ठीक है। लेकिन हम क्या नहीं कर सकते, इनका सैन्य उपयोग नहीं कर सकते, ठीक है, और ना ही ऑस्ट्रेलिया कर सकता। तो सैन्य उपयोग के लिए नहीं है, सिर्फ म्यूचुअल लॉजिस्टिक के लिए है, ओके। चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। निम्न में से किसे सिटी ग्रुप की पहली महिला सीईओ बनाया गया है? तो राइट आंसर होगा जैन फ्रेजर को। कौन बना है पहली महिला? तो ये बन गई है जैन फ्रेजर। किसकी? सिटी ग्रुप की पहली महिला सीईओ। तो पहली पहली महिला है, तो अच्छे से याद रखिएगा। जैसे विनी महाजन पंजाब की क्या है? पहली महिला मुख्य सचिव बनी है। और आर श्रीलेखा केरल की पहली महिला डीजीपी बनी है। वीर एम वीर लक्ष्मी देश की पहली एंबुलेंस ड्राइवर बनी है। तो इस तरीके के जो पहले पहले पॉइंट आते हैं इन्हें अच्छे से याद रखते हुए चलिएगा। ओके, अदर ऑप्शन को दे, देख लेते हैं। थियरी डेलापोर्ट ये विप्रो के एमडी और सीईओ बने हैं। ओके, और कार्मेन रेनहार्ट ये वर्ल्ड बैंक की चीफ इकोनॉमिस्ट बनी है, तो ये भी आप याद रखेंगे। हाल ही में जुडिशरी जजेस and the administration of justice नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है आर भानुमति के द्वारा, और आपने इनसे रिलेटेड बहुत सारे जजमेंट सुने होंगे। कौन है? आर भानुमति। ओके, तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। चलिए अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। रामचंद्र गुहा जो हैं, इन्होंने कौन सी बुक लिखी थी? The Commonwealth of cricket. Shri Iyer की कौन थी? Who lust who who lust my red, ठीक है। और वासुदेव परांजपे इन्होंने कौन सी लिखी थी? तो इन्होंने लिखी थी क्रिकेट द्रोणा। कौन सी लिखी थी? क्रिकेट द्रोणा। देखिए, हाल ही में निम्न में से किस राज्य ने 2025 तक 100 अरब डॉलर मूल्य की इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं के विनिर्माण का लक्ष्य रखते हुए इलेक्ट्रॉनिक हार्डवेयर विनिर्माण नीति 2020 जारी की है? तो राइट आंसर क्या होगा इसका? तमिलनाडु। किसने लागू की जारी की है? तो ये जारी की गई है तमिलनाडु। और ये कौन है? तमिलनाडु के सीएम पिनरई विजयन। कौन है? पिनरई विजयन। ये हैं एडापट्टी के पलानी स्वामी, यहाँ के सीएम, कहाँ के? तमिलनाडु के। ओके, तो अब हम मैप में तमिलनाडु को देख लेते हैं। ये रही लोकेशन तमिलनाडु की। पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? कर्नाटक है, सॉरी आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, ठीक है। ये है इसका क्या आपका तमिलनाडु। और ये तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य यहाँ कौन से डल जलडमरू दिख रहा है आपको? ये दिख रहा है पाक स्ट्रेट। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। कैपिटल क्या है? चेन्नई, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक सिटी किसे कहा जाता है? तो बेंगलुरु को कहा जाता है। और अभी तमिलनाडु सरकार के द्वारा जो वकील हैं कोविड नाइन्टीन के समय, मतलब जो इकोनॉमिक क्राइसिस देख रहे थे, उन्हें तमिलनाडु की सरकार ने तीन हजार रुपये का स्टाइपेंड प्रदान किया है। तो ये भी आप याद रखेंगे। बाजार से सर्वाधिक कर्ज लेने वाले राज्यों में तमिलनाडु 2020 में प्रथम स्थान पर बना है। किसके अनुसार? आरबीआई के अनुसार। तो ये भी आप याद रखेंगे। सीएम है एडापट्टी के पलानीस्वामी, और इन्हें इनके समुदाय के वेलफेयर के लिए कौन सा पुरस्कार मिला है? पॉल हैरिस फिलोसफी पुरस्कार। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। ऐसे ही ओडिशा के जो सीएम है नवीन पटनायक, उन्हें क्या मिला था? पेटा हीरो अवार्ड से सम्मानित किया गया था जानवरों के लिए किए जाने वाले महत्वपूर्ण कार्यों के लिए। ओके, गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। कौन है? बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के गवर्नर हैं और राजधानी चेन्नई। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ।
हाल ही में सरल, हाल ही में चार सरल स्टेप में वीडियो केवाईसी के माध्यम से पावर डिजिटल बचत खाता किस बैंक ने लॉन्च किया है? तो राइट आंसर होगा एक्सिस बैंक ने। ठीक है, क्या किया है? एक्सिस बैंक ने ये खाता लॉन्च किया है। तो याद रखिएगा एक्सिस बैंक को। चलिए तो हम देख लेते हैं वीडियो केवाईसी का मतलब क्या होता है। भाई मैंने आप लोगों को कल भी बताया था, ये नो योर कस्टमर्स का फुल फॉर्म होता है और दो से तीन मिनट की आपको वीडियो कॉल की जाएगी और उसी में क्या होगा आपसे आ, मतलब आपके बारे में जो जानकारी ली जा सकेगी। और ये जो पावर डिजिटल बचत खाता ये क्या होगा, ऑनलाइन ही आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और इसमें पावर डिजिटल बचत खाते में आपको एक्सिस बैंक के ढाई सौ से जो अधिक 250 से अधिक बैंकिंग सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। प्लस आपको एक ई डेबिट कार्ड भी प्रदान किया जाएगा। क्या ई डेबिट कार्ड क्या होता है? जनरली आप अगर ऑफलाइन अकाउंट ओपन करवाते हैं तो 10 से 15 दिन लगते हैं आपके पास डेबिट कार्ड आने में, लेकिन इसमें क्या होगा, वर्चुअली आपको एक डेबिट कार्ड तुरंत प्रदान किया जाएगा। तो ये आप याद रखेंगे पावर डिजिटल बचत खाता। बात कर लेते हैं एक्सिस बैंक की, तो मुख्यालय आपको मिलेगा इसका मुंबई में, एमडी सीईओ है अमिताभ चौधरी और इसका टैगलाइन क्या है, बढ़ती का नाम जिंदगी। इसने हाल ही में एक्सा नामक ऑटोमेटेड वॉइस असिस्टेंट सर्विस प्रारंभ की थी। गिग अ अपॉर्चुनिटी पहल भी एक्सिस बैंक ने प्रारंभ की थी और लिबर्टी सेविंग अकाउंट सेवा भी एक्सिस बैंक ने ही प्रारंभ की थी। तो ये इतने पॉइंट आप एक्सिस बैंक से याद रखेंगे। कौन सी कंपनी बाजार पूंजीकरण में 200 बिलियन डॉलर को पार करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है? तो राइट आंसर होगा रिलायंस इंडस्ट्रीज। ठीक है, भारत की बात हो रही है जो बाजार पूंजीकरण के मामले में कितने डॉलर को पार कर चुकी है, 200 बिलियन डॉलर। रिलायंस की बात कर लेते हैं हम यहाँ पर, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज स्थापना 8 मई 1973, मुख्यालय मिलेगा आपको हेडक्वार्टर इसका मुंबई में, और इसके प्रमुख कौन है, तो ये हैं मुकेश अंबानी। कौन है? मुकेश अंबानी। और आपको याद होगा हाल ही में जो फॉर्च्यून की 40 अंडर 14 लिस्ट आई थी, उनमें इसके, इनके जो दोनों बच्चे हैं, कौन कौन, आकाश और ईशा अंबानी, दोनों को उस लिस्ट में शामिल किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किसे वर्ष 2020 के लिए प्रोफेशनल फुटबॉलर एसोसिएशन में male player of the year चुना गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ये मैनचेस्टर सिटी क्लब के क्या है, मिडफील्डर हैं और इन्हें ये अवार्ड मिला है 2020 के लिए प्रोफेशनल फुटबॉलर एसोसिएशन के द्वारा। और महिलाओं में मिला है बेथानी को, जो है इंग्लैंड की फुटबॉलर। तो दोनों को ही आप याद रखेंगे। और क्रिस्टियानो रोनाल्डो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 100 गोल लगाने वाले क्या बन गए, दूसरे खिलाड़ी बन गए। और पहले खिलाड़ी कौन है, अली देई हैं ईरान के। तो ये सारे पॉइंट आप यहाँ से याद रखेंगे। डाक सेवाओं की 100% ग्रामीण कवरेज सुनिश्चित करने के लिए डाक विभाग द्वारा शुरू की गई योजना का क्या नाम है? तो इसका नाम है फाइव स्टार विलेज, ठीक है, फाइव स्टार गाँव की विलेज मतलब गाँव की जितनी भी, सॉरी डाक विभाग की जितनी भी स्कीम्स हैं उन्हें क्या करना, ग्राउंड लेवल तक मतलब गाँव के स्तर तक पहुंचाना, उसी के लिए प्रारंभ की गई है फाइव स्टार विलेज योजना। और अभी इस योजना को पायलट प्रोजेक्ट के आधार पर मुंबई में प्रारंभ किया गया, मतलब महाराष्ट्र में इसे पायलट बेस पर चलाया जा रहा है और इसके सक्सेसफुली होने पर इसे क्या किया जाएगा, वर्ल्ड नेशनल लेवल पर लागू किया जाएगा। तो यहाँ पर आपका नया पॉइंट बनता है कि वर्ल्ड पोस्टल डे कब मनाया जाता है, विश्व डाक दिवस। तो ये हम मनाते हैं प्रतिवर्ष 9 अक्टूबर को। कब मनाते हैं? 9 अक्टूबर को। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश द्वारा ओमान सागर में जोल फ्रॉग 99 नामक एक नौसैनिक अभ्यास किया जा रहा है? तो राइट आंसर होगा ईरान के द्वारा। कौन सा देश कर रहा है? ईरान कर रहा है ये युद्ध अभ्यास। तो देखिए जो ओमान की खाड़ी है, मकरान तट है और जो हिंद महासागर का क्षेत्र है, ठीक है, उसमें ये नौसैनिक अभ्यास ईरान के द्वारा लॉन्च किया, चलाया जा रहा है और ये तीन दिवसीय नौसैनिक अभ्यास होगा। याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन ये बनेगा कि जोल फ्रोग 99 अभ्यास किस देश द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था ईरान के द्वारा। ठीक है, तो चलिए हम देख लेते हैं ईरान को और क्यों किया गया, क्षेत्र में सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए। यहाँ देख लीजिए आप, ये छोटा मैप है, यहाँ पर आपको मिडिल ईस्ट में क्या दिखेगा, ईरान दिखेगा। कैपिटल क्या है, तेहरान है, और उसकी नई करेंसी क्या बन गई है अभी, तोमान बन गई है। ओके, यहाँ के राष्ट्रपति हैं हसन रूहानी। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसके जो आगे के जो पॉइंट आपको दिख रहे हैं, स्वयं पहला सैन्य उपग्रह क्या है ईरान का, नूर, और इसे सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया जा चुका है। शहीद कासिम सुलेमानी बैलिस्टिक मिसाइल, जो इनके पहले कमांडर थे, उनका क्या किया गया, अमेरिकी हवाई हमले के द्वारा मार दिया गया था। ठीक है, इसकी लंबाई कितनी, इसकी क्षमता कितनी है, 1400 किलोमीटर है इस बैलिस्टिक मिसाइल की। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और इनके नए कमांडर कौन बन गए, तो इस्माइल कानी बन गए। कौन बन गए, इस्माइल कानी बन गए। यहाँ पर मैंने आपको एक और इन्फॉर्मेशन देने के लिए ये मैप इंक्लूड किया है। ईरान के दो बंदरगाह हैं, ठीक है, एक ग्वादर बंदरगाह, ग्वादर पोर्ट और चाबहार बंदरगाह, ठीक है, इन दोनों को डेवलप किया जा रहा है। और ईरान पे कई प्रतिबंध यूएसए के द्वारा लगाए गए हैं, फिर भी भारत द्वारा यहाँ पर क्या डेवलपमेंट करने के लिए चाबहार बंदरगाह पर क्या कर दिया गया है, यूएसए की तरफ से भारत को कुछ छूटें दी गई हैं। तो ये दोनों ही आप याद रखेंगे। ओके, चलिए, क्यों देखिए यहाँ पर एक और चीज़ बता देती हूँ क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए हमारे पाकिस्तान के साथ क्या होता है, रिश्ते तो अच्छे है नहीं जब से ये बना है तब से ही। तो अगर फ्यूचर में कुछ ऐसा होता है, होता ही है, ये अपने क्षेत्र प्रोवाइड नहीं करता है हमें व्यापार के लिए, तो हमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करना पड़ता है। तो इससे क्या होगा, हमारी मध्य एशिया तक पहुंच किससे हो जाएगी, इन पोर्ट के माध्यम से हो जाएगी। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। ये ग्वादर जो पोर्ट है ये कहाँ है? पाकिस्तान के एरिया में आपको अलग ही नजर आ रहा है ये, ठीक है। और ये चाबहार कहाँ पर है? तो ये Iran. Point to point section शुरू करते हैं। सीबीएसई टीचर्स को टीच सीबीएसई टीचर्स अवार्ड से शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल द्वारा निशंक द्वारा सम्मानित किया गया है। कालोजी नारायण राव साहित्य पुरस्कार 2020 से रामचंद्र मौली को सम्मानित किया गया है। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के अध्यक्ष परेश रावल को बनाया गया है। महिंद्रा कंपनी ने कृषि उपकरण के क्षेत्र के तहत आलू प्लॉट नटर, क्या होता है ये प्लॉट नटर? जमीन से आलूओं को खोदना, ठीक है, उसके लॉन्च किया है ये नया किसने? महिंद्रा कंपनी ने। प्लेयर जपोर्ट का ब्रांड एम्बेसडर भुवनेश्वर कुमार और स्मृति मंधाना को बनाया गया है। भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के अध्यक्ष कौन बन गए? सुभाष कामत बन गए हैं। ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है? 105 है, ठीक है। और सिद्धू रूधा स्वामी जी जो हुबली स्टेशन है उसका नाम रखा जाएगा। विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस 10 सितंबर को मनाया गया। हिंद प्रशांत क्षेत्र में सहयोग के उद्देश्य से ऑस्ट्रेलिया, भारत और फ्रांस के मध्य त्रिपक्षीय वार्ता आयोजित की गई है। आई रखवाली मोबाइल ऐप हरियाली सुनिश्चित करने के लिए पंजाब सरकार द्वारा लॉन्च किया गया था। श्रीलंका ने गोवध पर प्रतिबंध लगा दिया है। केंद्रीय कैबिनेट ने अबॉर्शन की जो अधिकतम अवधि होती है उसे क्या कर दिया है? अब 24 सप्ताह तक मंजूरी दे दी गई है कि 24 सप्ताह होने के बाद भी अबॉर्शन किया जा सकता है क्रिटिकल कंडीशंस में। ई बिक्री फल और सब्जियों के लिए आंध्र प्रदेश ग्रीन पोर्टल आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया, याद रखिएगा ई बिक्री पोर्टल। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड 2023 में फीफा विश्व कप वुमेन का जो आयोजित करेंगे, ठीक है, फीफा विश्व वुमेन कप। शोभा शेखर को medal of order of Australia से सम्मानित किया गया था। किसे? शोभा शेखर को। पत्रिका गेट का उद्घाटन जयपुर में किसने किया? नरेंद्र मोदी जी ने किया था। कार्मेन रेनहार्ट वर्ल्ड बैंक की चीफ इकोनॉमिस्ट बनी है। Marcos Troyjo new development bank के अध्यक्ष बने हैं। The Commonwealth cricket book Ramachandra Guha की है। Who painted my lust red Shri Iyer की बुक है। क्रिकेट द्रोणा पुस्तक वासुदेव जगन्नाथ परांजपे द्वारा लिखी गई है। ओके, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। Subhash Kamat. All India tennis association के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अनिल जैन बने। ये बीजेपी से क्या है? राज्यसभा सांसद हैं, याद रखिएगा। साउथ इंडियन बैंक के एमडी सीईओ कौन बने हैं? मुरली रामकृष्णन बने। कौन बने? मुरली रामकृष्णन। देश की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर तमिलनाडु की कौन बनी है? एम वीर लक्ष्मी बनी है। एचएसबीसी इंडिया बैंक ने ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम प्रारंभ करने वाला पहला विदेशी बैंक बना है। युवा पे डिजिटल वॉलेट यस बैंक द्वारा प्रारंभ किया गया है। इंडसइंड बैंक मोबाइल पर करंट अकाउंट ओपन करने की सुविधा देने वाला देश का पहला बैंक बना है। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के सर्वे के अनुसार सबसे कम साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश। देखिए यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, अगर सेंसस 2011 के अनुसार देखा जाए तो बिहार है, और अगर अभी नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस के द्वारा देखा जाए तो क्या है? आंध्र प्रदेश है सबसे कम साक्षरता वाला राज्य, और सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य क्या है? केरल है। तो ये आप याद रखेंगे। हिमाचल प्रदेश और विश्व बैंक, हिमाचल प्रदेश सरकार और विश्व बैंक के मध्य 42 मिलियन डॉलर ऋण समझौते पर सड़क रूपांतरण परियोजना के लिए हस्ताक्षर किए गए। कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। तो ये आप याद रखेंगे। हिमाचल प्रदेश पहला राज्य जिसने ऑनलाइन फ्री मेडिकल कंसल्टेशन प्रदान किया है। किस योजना के तहत? ई संजीवनी योजना के तहत। रूस द्वारा आयोजित पांचवी ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की बैठक भारत की ओर से कौन शामिल होगा? संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल। कौन होंगे? संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल शामिल होंगे। न्यू डेवलपमेंट बैंक ने कोविड 19 में सहायता के लिए भारत को कितने बिलियन की हेल्प की है? एक बिलियन डॉलर का ऋण दिया है। किसने? न्यू डेवलपमेंट बैंक ने। मुख्यालय आपको मिलेगा संघाई में, संघाई चीन में। ओके, और अभी हमने पीछे पढ़ा इसके अध्यक्ष कौन है? मार्कोस ट्राइजो हैं। पे बीमा पोर्टल किसने लॉन्च किया है? महेंद्र फाइनेंस द्वारा लॉन्च किया गया है पे बीमा पोर्टल। उत्तर प्रदेश सरकार ने नीदरलैंड के साथ कृषि क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। किसने? यूपी सरकार और नीदरलैंड के मध्य। स्वामी केशवानंद भारती का संबंध इडनार मठ से है, और ये इडनीर मठ कहाँ पर है? तो ये है केरल में। हाल ही में इनका निधन हो गया, इन्हें संविधान के रक्षक के नाम से जाना जाता था। ठीक है, इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण विकास पुरस्कार 2019 से कौन से सम्मानित किया गया? डेविड एटनबरो को। केंद्रीय पेट्रोल इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी पेट्रो रसायन प्रौद्योगिकी संस्थान अपने दो कौशल विकास केंद्रों को इस कहाँ कहाँ स्थापित करेगा? भागलपुर बिहार और वाराणसी उत्तर प्रदेश में खोलेगा। ठीक है, याद रखिएगा। भारत के रेडियो खगोल वैज्ञानिक गोविंद स्वरूप का हाल ही में क्या हो गया है? निधन हो गया है। उत्तराखंड सरकार ने बद्रीनाथ के सौंदर्यीकरण के लिए 424 करोड़ रुपए का एक मास्टर प्लान तैयार किया है। तो उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी क्या है? गैरसैंण है, जो अभी बनी है। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। होप पोर्टल रोजगार प्रदान करने के लिए किसने प्रारंभ किया था? उत्तराखंड सरकार ने प्रारंभ किया था। तो ये था हमारा point to point to point section. और आज का आपका क्वेश्चन है, हाल ही में जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत का स्थान क्या है? कल का आंसर दिया था शिवानी पवार और मुकेश गुर्जर ने। Very good Shivani, very good Mukesh. ऐसे ही आंसर करते रहिए और आंसर करने से कोई भी ना डरे। ओके, भले चाहे आप हंड्रेड लोग देखते हैं वीडियो तो वो हंड्रेड में से एटलीस्ट आप अस्सी लोग तो मैसेज कीजिए। अगर आप डेली फॉलो कर रहे हैं और नहीं भी कर रहे हैं तो भी आंसर देने की कोशिश कीजिए, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। Okay friends, thanks for watching, have a great day and take care.